नमस्कार, मैं डॉक्टर विपिन bansal, vastu कंसल्टेंट। आज फिर आपको अपनी इस वीडियो के माध्यम से कुछ खास नई जानकारियाँ देना चाहूँगा। मेरे पास एक इंक्वायरी आई है, उनका अपना काम स्क्रैप का है। स्क्रैप में उनका काम एल्यूमिनियम का भी है, कॉपर का भी है और ब्रास का भी है। वास्तुशास्त्र के अनुसार उन्होंने अपने गोडाउन के अंदर किस प्रकार से सेटअप करना चाहिए, इसके बारे में जानकारी देना चाहूँगा। उन्होंने जो अपना गोडाउन लिया है वो south फेसिंग यानी दक्षिण मुखी गोडाउन रेंट पर लिया है और उसके अंदर जो शटर लगा हुआ है वो south सेंटर यानी दक्षिण के मध्य भाग में लगा हुआ है। आप भी अपना कोई गोडाउन लेना चाहते हैं, आपका भी अपना स्क्रैप का काम, तो वास्तुशास्त्र के अनुसार आपको अपने यहाँ पर किस प्रकार से सेटअप करना चाहिए, आप मेरी इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सुनिएगा, समझिएगा और विचार कीजिएगा। सबसे पहले तो जो गोडाउन है वो south फेसिंग यानी दक्षिणमुखी है और इसके अंदर जो शटर लगा हुआ है वो south सेंटर में, यहाँ पर शटर लगा हुआ है। क्योंकि जगह रेंट की है, किराए की है, तो इसमें ज़्यादा छेड़खानी नहीं कर सकते, लेकिन एज पर vastu अंदर का सेटअप हम अपने अनुसार कर सकते हैं। और जो गोडाउन है वो गोडाउन रोड लेवल से लगभग साढ़े तीन से चार फीट ऊंचा है, ताकि गाड़ी सीधी शटर पर लग जाए और माल सीधा गाड़ी से अंदर चला जाए और अंदर का माल डायरेक्ट गाड़ी में लोड हो जाए। उसके लिए एक प्लेटफॉर्म भी बनाया जाता है, क्योंकि गोडाउन रोड से लगभग साढ़े तीन चार फीट के करीब ऊंचा है। तो यहाँ पर जो प्लेटफॉर्म बनाना है वो प्लेटफॉर्म शटर के आगे ही बनाना है। ये तो प्लेटफॉर्म हो गया कि गाड़ी यहाँ पर आकर लग जाएगी, यहाँ पर माल उतरेगा और वो माल सारा का सारा गोडाउन के अंदर आ जाएगा। लेकिन गोडाउन में अंदर आने के लिए भी हमें स्टेप्स बनानी पड़ती है। वो स्टेप्स कहाँ बनानी है, ज़्यादातर देखने में आता है जो प्लेटफॉर्म बाहर बनता है उस प्लेटफॉर्म में स्टेयर्स या तो एक साइड इधर से बना दी जाती है या दूसरी साइड इधर से बना दी जाती है। वास्तुशास्त्र के अनुसार आपका अपना गोडाउन south फेसिंग है तो आपको अपने यहाँ पर जो स्टेयर्स बनानी है, स्टेप्स जो बनाने हैं, वो स्टेप्स आपके यहाँ से south के भाग से बनेंगे और east से west की ओर ऊपर जाएंगे। इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना है। यदि आपने अपने स्टेप west में बनाए और west से east की ओर ऊपर चढ़ के जाते हैं तो आपके गोडाउन के अंदर वर्किंग कभी भी अच्छी नहीं आएगी। कभी भी आप अपने गोडाउन से अच्छा प्रॉफिट नहीं कमा सकते। कुछ दिन अच्छे निकल जाएंगे, फिर आपको कहीं ना कहीं लॉस लग जाएगा। या तो आपको माल, जब आपने माल खरीदा तब रेट ज़्यादा थे और जब आपने माल बेचा तब रेट डाउन आ गए। ऐसी स्टेज में आपको लॉस लगता है, क्योंकि आपका काम कॉपर का भी है, ब्रास का भी है और एल्यूमिनियम का भी है। तीनों ही चीज़ें महंगी है और इनके रेट हर रोज़ अप एंड डाउन होते रहते हैं। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपने अपने यहाँ पर जो स्टेप बनाने हैं वो स्टेप south के भाग में बनाने हैं और east से west की ओर ऊपर चढ़ना है। इस बात का खास तौर पर ध्यान रखना है। इसी के साथ जो आपका अपना प्लेटफार्म है, प्लेटफार्म के फर्श के ऊपर यदि आप रेड कलर का पेंट कराते हैं तो आपकी वर्किंग कई गुना अच्छी बनी रहेगी। इसी के साथ जो आपका अपना शटर है, शटर के ऊपर भी आपने रेड कलर का पेंट कराना है और जब शटर के ऊपर पेंट कराएं तो अंदर और बाहर दोनों तरफ ही रेड कलर का पेंट होना चाहिए। यदि आप रेड कलर का पेंट नहीं कराते तो आप मैरून कलर का भी पेंट करा सकते हैं। रेड कलर थोड़ा सा भड़कीला हो जाता है और मैरून कलर थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है, तो इसलिए इन दोनों में से आप कोई भी कलर करा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब इसमें आपको एक तो ऑफिस चाहिए, एक आपको अपने माल को प्रेस करने के लिए मशीन लगानी है, एक आपने अपने यहाँ पर कांटा लगाना है। उसका सेटअप किस प्रकार से करना चाहिए? सबसे पहले तो आपको अपने यहाँ पर जो ऑफिस बनाना है वो ऑफिस आपने south west के भाग में यहाँ पर आपने अपना ऑफिस बनाना है। ऑफिस की जो एंट्रेंस करनी है वो ऑफिस के north east के भाग से यहाँ से आपने एंट्री डोर बनाना है और जो ऑफिस की सिटिंग करनी है वो सिटिंग आपने यहाँ पर करनी है। यहाँ पर अपनी चेयर आ जाएगी और एल शेप में आपकी अपनी टेबल आएगी। सामने आपका अपना विजिटर आकर बैठ जाएगा। आपने अपने यहाँ पर मंदिर लगाना है तो मंदिर आप अपने यहाँ पर east वॉल पर कहीं भी लगा सकते हैं, यानी ऑफिस की east वॉल पर कहीं भी आप अपना मंदिर लगा सकते हैं। इसी के साथ आपको एक खास बात और ध्यान रखनी है, जब आप अपना ऑफिस यहाँ पर बनाएं, sothwest कॉर्नर में ऑफिस बनाएं, तो ऑफिस का फर्श का लेवल कम से कम नौ इंच से एक फीट ऊंचा होना बहुत ज़रूरी है। ये काम आपने हर हालत में करवाना है। ये तो हो गया हमारा ऑफिस का सेटअप। आपके यहाँ एक मशीन भी लगाई जाती है जो माल को कंप्रेस करके बॉक्स में बना देती है। वो मशीन भी काफ़ी हैवी होती है। वो मशीन आपने कहाँ पर लगानी है? वो मशीन आप अपनी west की दीवार के साथ south west के भाग में यहाँ पर आप अपनी मशीन लगा सकते हैं और ये मशीन आपकी हमेशा ही बेनिफिट देगी। कोशिश करनी है कि इस मशीन को आप जितना दीवार के साथ चिपका कर लगा सकते हैं उतना ही आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। आपका काम ब्रास का है, कॉपर का है और एल्यूमिनियम का है। आपने अपने यहाँ पर तीनों माल इकट्ठे रखने हैं तो इकट्ठे आप north west जोन में यहाँ पर भी रख सकते हैं, क्योंकि आपके यहाँ जो स्क्रैप आती है वो स्क्रैप आप अपनी यहाँ पर west से north west की ओर यहाँ पर भी रख सकते हैं। और तीनों माल आपने अलग अलग करके रखने हैं तो उसमें आपने करना क्या है, आपके यहाँ जो कॉपर आती है, कॉपर आप अपने यहाँ पर southeast की जोन में, इस जोन में आप अपनी कॉपर लगा सकते हैं। ब्रास आप अपने यहाँ पर west north west के भाग में, इस जोन में आप अपनी ब्रास रख सकते हैं। और जो आपके यहाँ एल्यूमिनियम आती है वो एल्यूमिनियम आप north west से north सेंटर तक, इस जोन में आप अपनी एल्यूमिनियम रख सकते हैं। और तीनों माल को आप इकट्ठे करके रखना चाहें तो तीनों माल को भी आप अपने यहाँ पर west सेंटर से north west की ओर, west की दीवार से लगाते हुए आप east की ओर बढ़ सकते हैं। जब आपके यहाँ स्क्रैप आती है तो वो स्क्रैप बोरों के अंदर आती है और वो स्क्रैप आपकी यहाँ पर आकर रखी जाती है। उस स्क्रैप को अलग अलग करके छाटा भी जाता है, छटाई भी की जाती है। वो छटाई आपकी यहाँ पर सेंटर के भाग में, इस जोन में आपकी अपनी छटाई हो जाती है। इस जोन में आप अपनी छटाई कर सकते हैं। यहाँ पर छटाई करने के बाद उसके बाद जो माल इकट्ठा होता है उस माल को यहाँ पर मशीन में कंप्रेस करके उसके बॉक्सेस बना लिए जाते हैं। वो बॉक्सेस आपने कहाँ लगाने हैं, वो बॉक्सेस आपने सारे कंप्लीट इस जोन में लगाने हैं। मान लीजिए आपका ये एरिया फुल हो जाता है, वैसे तो आपके यहाँ माल हर रोज़ निकलता है, लेकिन मान लीजिए कई बार स्टॉक भी हो जाता है तो आप यहाँ पर भी माल लगा सकते हैं। और इसके बाद तैयार माल यानी जो आपके स्क्रैप के बॉक्सेस बनते हैं वो आप यहाँ पर भी लगा सकते हैं। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, जो यहाँ पर स्क्रैप आती है, मान लीजिए आपके यहाँ पाँच छः टन के करीब स्क्रैप आती है, दस टन के करीब स्क्रैप आती है, तो आपकी जो अपनी मशीन है, मशीन भी काफ़ी हैवी होती है, यानी जो उसको कंप्रेस करने वाली मशीन होती है वो काफ़ी हैवी होती है, वो भी करीबन पाँच छः टन के आसपास की होती है। तो इसलिए वो मशीन आप west के भाग में south west की ओर ज़रूर लगाएं। ऑफिस को south west में बनाना इसलिए मजबूरी है, नहीं तो हम अपनी इस मशीन को यहाँ से हटा के फ्रंट के भाग में यानी south west के भाग में लेकर आते। कारण क्या है, हम ऑफिस को पीछे west में या north west में नहीं लेकर जा सकते, क्योंकि कोई भी कस्टमर आता है तो वो पूरे के पूरे गोडाउन में अंदर घूमेगा। इससे होगा क्या, कस्टमर क्लाइंट जो भी आएगा वो यहाँ से अंदर आकर शटर से और सीधा ऑफिस के अंदर आ जाएगा। तो इसलिए ऑफिस आपने south west के भाग में बनाना और ऑफिस का प्लेटफॉर्म लगभग एक फीट ऊंचा होना चाहिए।
अब इसी के साथ आपके यहाँ पर एक कांटा भी लगाया जाता है, वेइंग मशीन भी लगाई जाती है। वो आपने कहाँ लगानी है? वेइंग मशीन आप अपने यहाँ पर south की दीवार के साथ यहाँ पर भी आप अपनी वेइंग मशीन लगा सकते हैं और east की दीवार के साथ यहाँ पर भी आप अपनी वेइंग मशीन लगा सकते हैं, कांटा लगा सकते हैं। इस प्रकार आप अपने यहाँ पर सेटअप करते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आपको कभी भी किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं आएगी। चलिए मैं आपको कुछ खास बातें और बताना चाहूँगा। जब आप अपने यहाँ पर south west के भाग में ऑफिस बनाएं तो ऑफिस के अंदर जो कलर होना चाहिए वो क्रीम कलर होना चाहिए। हॉल के अंदर जो कलर करना है आपने वाइट या ऑफ वाइट कलर करना है। हमेशा ध्यान रखना है जो अपना गोडाउन है, गोडाउन का north east का भाग, ये एरिया हमेशा ही खाली होना चाहिए। यहाँ पर कोई भी सामान, किसी भी प्रकार का सामान नहीं होना चाहिए। इस जोन में यानी north east कॉर्नर में आप अपने यहाँ पर पानी भी रख सकते हैं। पानी कौन सा? पीने वाला, क्योंकि आपके यहाँ जो लेबर होती है, जो माल की छटाई करती है, उनको पीने के लिए पानी भी चाहिए। वो पीने का पानी आप यहाँ पर north east के भाग में रख सकते हैं। ध्यान रखना है, यदि आप यहाँ पर मयूर जग रखते हैं तो मयूर जग का जो कलर होना चाहिए वो स्काई ब्लू कलर होना चाहिए। इसी के साथ मैं आपको एक बात और बताना चाहूँगा, यदि आपके यहाँ लड़के शाम के समय हाथ पैर धोकर जाते हैं तो उसके लिए आपको पानी की टूटियाँ कहाँ लगानी है, वो पानी की टूटियाँ भी आपने north north east के भाग में यहाँ पर आपने पानी की टूटियाँ नल लगाने हैं। और इसी में ध्यान रखना है, जब आप यहाँ पर पानी के नल लगाएंगे तो इसके चारों तरफ एक बाउंड्री कर दी जाती है या फर्श का लेवल ऊंचा कर दिया जाता है। आपने ध्यान रखना है कि यहाँ पर किसी भी कीमत पर जो अंदर का फ्लोर लेवल है उससे ऊंचा लेवल नहीं होना चाहिए। इस बात का आपने खास तौर पर ध्यान रखना है। और जब आपके यहाँ north में, north east के भाग में पानी फर्श के ऊपर गिरता है, ये हिस्सा गीला रहता है, तो उस जगह काम की कमी कभी भी नहीं रहती, वहाँ पर हमेशा ही काम भरपूर रहता है। क्या काम होने से? north north east के भाग में पानी का काम होने से। तो इसलिए मैं आपको कहना चाहूँगा कि आपके यहाँ north east के भाग में पानी की व्यवस्था होनी चाहिए। आप इस प्रकार से सेटअप करते हैं तो मेरा अपना ये मानना है कि आप जब भी माल परचेज करेंगे तो उस समय माल आपको सही रेट मिलेगा और जब माल आप सेल करेंगे तो उस समय भी आपको प्रॉफिट वाला मार्जिन उस माल से ज़रूर मिलेगा। कभी भी आप अपने काम में नुकसान में नहीं जाएंगे। आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी सही लगती है तो आप अपने यहाँ पर इस प्रकार से छोटे छोटे बदलाव करके भरपूर लाभ उठा सकते हैं। आप भी अपनी किसी साइट के प्रति वीडियो बनवाना चाहते हैं तो आप हमसे वीडियो भी बनवा सकते हैं और आप अपनी किसी भी साइट का लेआउट भेजकर हमसे सलाह लेना चाहते हैं तो हमसे सलाह भी ले सकते हैं। और आप अपनी किसी भी साइट का Vastu shastra के अनुसार मैप बनवाना चाहते हैं तो हमसे मैप भी बनवा सकते हैं। हमारे पिताजी द्वारा लिखित प्रथम पुस्तक लक्ष्मी प्रवेश कैसे हो, जिसमें उन्होंने Vastu shastra के साथ साथ अपना अनुभव भी लिखा है। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या आप अपने किसी भी काम के लिए नई बिल्डिंग बनाने जा रहे हैं या आपकी अपनी बिल्डिंग आधी अधूरी बीच में पड़ी हुई है और आप अपनी बिल्डिंग को पूरा करना चाहते हैं और वो पूरा होने में और वो बिल्डिंग पूरी होने में नहीं आ रही, तो आप हमारी यह पुस्तक, यह किताब मंगवा सकते हैं। हमारी यह पुस्तक आपके लिए आपकी बिल्डिंग को पूरा करने में सहायक जरूर होगी। आप अपना नया घर बनाने जा रहे हैं या आप अपनी नई बिल्डिंग बनाने जा रहे हैं तो हमारी यह पुस्तक आपकी बिल्डिंग को vastu दोष मुक्त बनाने में सहायक जरूर होगी। मेरे द्वारा दी गई जानकारी यदि आपको अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो को लाइक भी करें और मेरी इस वीडियो को अपनी फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर भी जरूर करें। आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं या आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि मेरे आने वाली जितनी भी नई वीडियोज़ हैं उनकी नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। इसी तरह अगले प्रोग्राम में फिर एक नए विषय पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।